नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में आप सभी छात्रों का स्वागत है। जो पेपर आप स्क्रीन पर देख रहे हो ये पेपर आपका बीए का भी है, bsc का भी है और साथ में Bcom का भी है। क्योंकि जो मैं पेपर बताने जा रहा हूँ ये बताने जा रहा हूँ मैं आपका Computer application का, जो कि प्रोग्रामिंग इन सी का पेपर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है आप सभी छात्रों के लिए। यहाँ पर जो मैक्सिमम मार्क्स है वैसे सिक्सटी फाइव देख सकते हो। अब देखो वो आपकी जो पेपर आएगा वो शायद फंडामेंटल का आ सकता है, फंडामेंटल और एम एस ऑफिस का, क्योंकि जो बेसिक रहेगा उसमें से आएगा। लेकिन यहाँ पर एडवांस मतलब कि लैंग्वेज से पूछा गया है। सभी क्वेश्चन आपको मैं बताते हुए चलूंगा, काफी इंपॉर्टेंट आज का पेपर होने वाला है। मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पर फिफ्टीन आप देख सकते हो। बात करें बिना देरी करते हुए फर्स्ट क्वेश्चन की। फर्स्ट क्वेश्चन है, इसका फर्स्ट ऑप्शन है प्यू स्यूडो कोड आपको बताना है। देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है, याद कर लेना, रटी लेना। स्कैनफ ये एक आ, मतलब कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में आने वाला एक कोड होता है। थर्ड है स्ट्रक्चर क्या है ये आपको एक्सप्लेन करना है। फोर नंबर का क्वेश्चन देख सकते हो कि एफ ओपन का सिंटैक्स आपको समझाना है। देखो इनके आंसर आप अपनी नोटबुक से देख लेना या आपको गूगल से इनके कंफर्म आंसर मिल जाएंगे। अगर तब भी नहीं मिलते हैं तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां पर मैंने ऑफिशियल Badal EduTech का चैट बॉक्स बना रखा है, वहां पर जाकर पूछ लेना, वहां पर मैं आपको आंसर दे दूंगा। ठीक है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है कि फाइल में कितने मोड होते हैं आपको बताना है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि रिकर्सन की आपको आवश्यकता क्यों है या आवश्यकता आपको दर्शानी है। बात करें यहाँ पर सेवंथ नंबर के क्वेश्चन की कि कंस्टेंट से आप क्या समझते हैं, जो कंस्टेंट होता है उससे आप क्या समझते हैं आपको एक्सप्लेन करना है। एट नंबर का क्वेश्चन है कि एरे में मेमोरी एलोकेशन आपको समझाना है, एरे में जो मेमोरी एलोकेशन होता है उसको आपको समझाना है। नाइन नंबर का क्वेश्चन है कि कोई तीन स्ट्रिंग फंक्शन आपको यहाँ पर लिखने हैं। टेन नंबर क्वेश्चन है कि ट्रांसलेटर को आपको परिभाषित करना है, जो ट्रांसलेटर रहता है उसको आपको यहाँ पर परिभाषित करके एक्सप्लेन करना है। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है कि फ्लो चार्ट के फायदे और नुकसान क्या है वो आपको बताना है। इसके अथवा में नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, फ्लो चार्ट से आपको जो आ, मतलब कि जो आंसर रहता है या जो क्वेश्चन रहता है उसको समझने में आसानी रहती है फ्लो चार्ट में, इस वजह से भी उसके फायदे रहते हैं। आ, इसके अथवा में नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो, ट्रायंगल का क्षेत्र पता करने पर प्रोग्राम आ, करने का प्रोग्राम आपको लिखना है। थर्ड नंबर का क्वेश्चन है कि ब्रांचिंग व जंपिंग स्टेटमेंट के बीच में आपको अंतर लिखना है। इसके अथवा में नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर नंबर का, या कि मतलब कि अथवा में ही है एक कि तीन वेरिएबल से प्राप्त मैक्सिमम नंबर ढूंढने के लिए प्रोग्राम आपको लिखना है। फोर नंबर का क्वेश्चन है कि उदाहरण की सहायता से स्टोरेज क्लासेज को आपको यहाँ पर बताना है। इसके अथवा में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाइब्रेरी फंक्शन को आपको उदाहरण से समझाना है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है कि एरे का उपयोग, एरे का उपयोग एरे, अब देखो यहाँ पर हिंदी में दे रखा है लेकिन एरे की स्पेलिंग होती है A double R A Y. Array का उपयोग करके तीन बाई तीन नंबर यानी कि तीन मल्टीप्लाई तीन के मैट्रिक्स को रेड व डिस्प्ले करने का प्रोग्राम आपको लिखना है। इसके अथवा में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एरे व पॉइंटर, पॉइंटर के बीच में आपको आ, अंतर लिखना है, प्रिंटर नहीं पॉइंटर है, ध्यान रखना इस चीज को।
सिक्स नंबर का क्वेश्चन है कि एम्प्लॉय नाम से स्ट्रक्चर बनाइए तथा रन टाइम में वैल्यू इंसर्ट आपको करवाना है। टर्बो सी में आपका जो प्रोग्राम है वो रन होगा कंपाइलिंग के आधार पर। आ, आ, इसके अथवा नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो कि फाइल हैंडलिंग के लिए बेसिक फंक्शन की कौन सी है वो आपको बतानी है। सी ऑप्शन का सातवें नंबर का क्वेश्चन देख सकते हो कि निम्नलिखित पर आपको संक्षिप्त टिप्पणियां लिखनी है। फर्स्ट है स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग, सेकंड है डीजी डिसीजल टेबल। आठवें नंबर क्वेश्चन है कि स्विच स्टेटमेंट स्विच स्टेटमेंट का उपयोग करके जोड़ने, घटाने, विभाजित करने, गुणा करने के लिए एक प्रोग्राम आपको लिखना है। नौवें नंबर क्वेश्चन है कि एल्गोरिथम एल्गोरिथम क्या है, ओम स्ट्रिंग संख्या के लिए एल्गोरिथम आपको लिखना है। टेन नंबर क्वेश्चन है कि एरे की सॉर्टेड लिस्ट में से किसी एलिमेंट को सर्च करने के लिए प्रोग्राम आपको लिखना है। ग्यारहवें नंबर का क्वेश्चन है कि स्ट्रक्चर व यूनियन के बीच आपको उदाहरण सहित लिखना है। स्ट्रक्चर और यूनियन क्या होता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये पेपर थे आप सभी छात्रों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर थे जो कि मैंने आप सभी को बिल्कुल क्लियर कर दिया। ये कंप्यूटर का पेपर था आप सभी के लिए, ठीक है। नेक्स्ट पेपर भी आपके लिए अवेलेबल हो जाएगा, कंप्यूटर का फर्स्ट ईयर का पेपर, कंप्यूटर का फाइनल ईयर का पेपर। इस पेपर को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाय।